बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube पर। आज कुछ खास बातें करने के लिए मैं आप लोगों के सामने आया हूं। खास बातें कृष्णमूर्ति पद्धति के संबंध में। कृष्णमूर्ति पद्धति जो भी मित्र सीखना चाहते हैं, एक अनुभव मुझे हुआ है पिछले कई सालों से, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। और इस वीडियो को इस नज़रिए से देखिए कि अगर आप कृष्णमूर्ति पद्धति सीखना चाहते हैं तो मेरे इस वीडियो के एक एक शब्द को बड़े ध्यान से सुनिए, नहीं तो मेरा बोलना बेकार चला जाएगा। कृष्णमूर्ति पद्धति जब आप सीखते हैं या सीखने के लिए आते हैं, विशेष करके मेरे पास जब आते हैं, तो आप लोगों को पहले से सीखी हुई बातें अपने दिमाग से एलिमिनेट करनी होंगी। क्यों करनी होंगी? उसका कारण यह है कि सिग्निफिकेटर को लेकर इतनी ज़्यादा कंफ्यूजन फैल गई है बाजार में कि जो लोग पहले से सीखे हुए हैं या विभिन्न YouTube channels पे देख देख कर ज्योतिष सीखने की कोशिश कर रहे हैं और उसके बाद जब सीखने आते हैं तो उनको सिखाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप लोगों को ये समझना चाहिए कि आप अगर सीखने आ रहे हैं तो आपको मैं आपके अपने तरीके से नहीं सिखाऊंगा, मैं सिखाऊंगा तो अपने तरीके से सिखाऊंगा, यानी मेरे तरीके से आपको सीखना होगा, आपके तरीके से मैं आपको नहीं सिखाऊंगा। इस चीज को आपने समझना है। दूसरी बात यह है कि सभी स्टूडेंट्स को यह बात दिमाग में रखनी चाहिए कि जब भी ज्योतिष सीखने जाते हैं किसी के भी पास, एक्स वाई जेड मेरे पास या किसी और के पास, तो जब सीखने जाते हैं तो जो सिखाने वाला है उसके तरीके से सीखने की कोशिश करें, अपने तरीके से सीखने की कोशिश ना करें। आपके दिमाग में जो बैठा हुआ है उसको जस्टिफाई करने के लिए ज्योतिष सीखने के लिए मत आइए, आप सीखने के लिए आइए। सामने वाला जो सिखाना चाह रहा है आपको, आपने मिस्टर ए से सीखी, मिस्टर बी से सीखी, मिस्टर सी से भी सीख रहे हैं, तो आप तीनों के नजरिए को सीखिए। उसके बाद अपना दिमाग चला के उसमें से जो भी सही तरीका हो उसको आप इस्तेमाल कीजिए। वो इस्तेमाल करने के लिए आप बिल्कुल स्वतंत्र हैं। कृष्णमूर्ति पद्धति जितने भी लोग करते हैं या फलादेश करने की कोशिश करते हैं, उन लोगों की अमूमन एक गलती देख देख कर मेरा सर भन्ना जाता है आजकल कि ग्रह को, ग्रह के सिग्निफिकेटर को अपने तौर पे ना समझकर वो सिर्फ सॉफ्टवेयर से उनको जो भी सिग्निफिकेशन मिल जा रहा है उसी पे लगे रहते हैं। ये सबसे बड़ी गलती कृष्णमूर्ति पद्धति सीखने वाले स्टूडेंट जो करते हैं। आपको खुद को मालूम होना चाहिए कि ओनर ऑक्यूपाइड के माध्यम से सिग्निफिकेटर कैसे बनते हैं। आप सॉफ्टवेयर निर्भर क्यों रहते हैं?
आपको सॉफ्टवेयर निर्भर नहीं रहना चाहिए। आप सभी जानते हैं सूर्य और चंद्रमा कभी वक्री नहीं होते, लेकिन बहुत से सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जहां सूर्य और चंद्रमा को भी वक्री दिखा देते हैं। तो क्या आप उस सॉफ्टवेयर की बात मान लेंगे? नहीं ना मानेंगे। हालांकि बहुत से न्यू लर्नर ये भी मान लेते हैं कि सॉफ्टवेयर में तो वक्री दिखा रहा था सर। तो ये मूर्खता की पराकाष्ठा है। ऊपर से कृष्णमूर्ति पद्धति सिखाने वाले या कई लोग इस तरह से सीख के बैठे हुए हैं कि एक एक ग्रह के पंद्रह पंद्रह सिग्निफिकेशन निकाल लेते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताऊं कि केतु के सिग्निफिकेशन को अगर लिखते हैं वो कोई भी, तो क्या करते हैं, केतु जहां बैठा हुआ है उसका सिग्निफिकेटर लिख लेंगे और केतु की राशि जिन जिन भावों में पड़ रही है उन भावों को भी सिग्निफिकेटर में ले लेते हैं। ये मूर्खता है, इस तरह से सिग्निफिकेटर नहीं बनते। ऊपर से उस केतु के साथ अगर कोई ग्रह बैठा हुआ है तो उसके सिग्निफिकेशन को भी ले लेते हैं। ये दूसरी बड़ी मूर्खता है। तीसरा, अगर केतु पे किसी ग्रह की दृष्टि है तो उसको भी सिग्निफिकेटर में लिख लेते हैं। भाई इतने सारे सिग्निफिकेटर अगर आप लिख लेंगे तो आपको कुंडली का पोस्टमार्टम करने में सुविधा होगी, यानी आपको मालूम है कि घटना घट चुकी है, अब आप सिग्निफिकेटर निकाल के उस घटना को जस्टिफाई कर दें। एक से लेकर बारह तक के भावों के सिग्निफिकेटर आपके पास है ही, और उस घटना को बड़े आराम से आप जस्टिफाई कर सकते हैं कि ये देखिए नाइन आ रहा है, ये देखिए एट आ रहा है, ये देखिए इलेवन आ रहा है, ये देखिए पांच आ रहा है। इसीलिए सीख नहीं पाते हैं। तीन तीन साल, पांच पांच साल गुजार देने के बावजूद भी अभी भी भटक रहे हैं KP सीखने वाले। मुझे बोलना नहीं चाहिए क्योंकि लोग कहते हैं ज्ञानी को ना विनम्र होना चाहिए। अरे भैया, ज्ञानी कितना विनम्र बना रहेगा? जिसको ज्ञान है नहीं वो तो ऐंठ के चल रहा है, और जो ज्ञान है वो विनम्र बना रहे, ये नहीं चलता है, ऐसे नहीं होता है। शिक्षक विनम्र नहीं होता है, स्टूडेंट्स को विनम्र होना होता है। इंटरनेशनल रिनोन्ड एस्ट्रोलॉजर, फलादेश दिखाइए तो जरा मुझे, कितने हैं, कौन सा फलादेश है? आपको मेरी बात बुरी लग सकती है, लेकिन मैंने फलादेश किया था कि ट्रंप हारेगा, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड जे ट्रंप चुनाव नहीं जीतेंगे। ये फलादेश मैंने किया था चार महीने पहले, अमेरिका के चुनाव का रिजल्ट निकलने के चार महीने पहले ये फलादेश मैंने किया था। अब बड़ी मुश्किल से शायद और एक दो व्यक्ति ने किया होगा, बाकी कितने रिनोन्ड एस्ट्रोलॉजर ने किया था, और ना सिर्फ रिनोन्ड, इंटरनेशनली रिनोन्ड एस्ट्रोलॉजर, कितने लोगों का फलादेश आया था कि ट्रंप हार रहे हैं। ज्यादातर लोग ट्रंप को जितवा रहे थे या बहुत लोगों ने फलादेश ही नहीं किया। मैं 2017 से राजनीतिक फलादेश कर रहा हूं। 2017 के चुनाव के पहले मुलायम और अखिलेश सिंह यादव दोनों का फलादेश मैंने कर दिया था कि दोनों की बेइज्जती होने वाली है, दोनों के हाथ से सत्ता जाने वाली है।
मैंने किया था ये फलादेश। केजरीवाल दिल्ली जीत रहे हैं दोबारा, ये फलादेश मैंने किया था चुनाव का परिणाम आने के चार दिन पहले, जबकि सोशल मीडिया पे मैं एक महीने पहले बोल चुका था। वो मुझे जरा देर से सूझा कि मैं यूट्यूब पे भी डाल दूं। कम बैक ऑफ कपिल शर्मा मेरा वीडियो पड़ा हुआ है, हालांकि उसके पहले जो डाला था वो डिलीट कर दिया था मैंने, गलती की थी डिलीट करके, लेकिन फिर डाला था मैंने उसका कम बैक होने के बाद, क्योंकि वो वीडियो की रॉ फाइल मेरे पास पड़ी हुई थी। बारह बारह भावों के, पंद्रह पंद्रह भावों के, बीस बीस सिग्निफिकेटर निकाल के फलादेश कितना कर पा रहे हैं। फलादेश के नाम पे तो डमडम डिगा डिगा है ज्यादातर, ना खुद फलादेश कर पा रहे हैं, ना जिनको सिखा रहे हैं वो कर पा रहे हैं, बल्कि जिनको वो सिखा दे रहे हैं वो फिर किसी और के पास जब सीखने जा रहे हैं तो उनको सही बात भी गलत लगती है। कृष्णमूर्ति पद्धति में चार पांच पद्धतियां आ चुकी हैं, आप लोगों को यह समझना होगा। एक KP astrology है, एक केसीआईएल निकाल दी थी लोगों ने जिसको कस्पल इंटरलिंक्स कहते थे, एक कृष्णमूर्ति भास्करन सिस्टम है और एक केबीसीआईएल है। कुछ लोग क्या कर रहे हैं, इन सबको मिला के एक खिचड़ी बना के उसका सलाद बना के रख दे रहे हैं सामने। कस्पल इंटरलिंक्स का नियम है कि केतु अगर जिस भाव में बैठा है उसको लेंगे और केतु का नक्षत्र जिन जिन राशियों में है और वो राशियां जिन जिन भावों में बैठ रही हैं उन भावों का सिग्निफिकेटर लेंगे। ये कस्पल इंटरलिंक्स का नियम है और बड़ा क्लियर कट शब्दों में आपको मैं बता रहा हूं कि ये नियम जो है फेल है, ये नियम सक्सेस नहीं है, क्योंकि सेकंड लेवल तक आप रेक्टिफाई नहीं कर सकते। सीआईएल जो करती थी कि एकदम इवेंट टू इवेंट मैच करके एकदम सेकंड यानी मिली सेकंड तक का बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन करने का दावा कर रहे थे, जो कि असंभव है, नहीं हो सकता। ये इवेंट्स पकड़ पकड़ के बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन करना एक प्रकार की कॉमेडी है, आपको मैं बता रहा हूं बहुत साफ शब्दों में। ज्योतिष ना यूट्यूब पे बड़े गुडी गुडी बने रहते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि उनको सब्जी उलट के भी खानी नहीं आती, चपाती भी कोई उलट देता है तो उलट के खाते हैं, गुडी गुडी बने रहते हैं। मैं बड़ा साफ शब्दों में आप लोगों को बताता हूं वास्तविक स्थिति क्या है। इवेंट मैचिंग करके आप बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन नहीं कर सकते। क्या इवेंट मैचिंग करेंगे आप? रोज टॉयलेट जाते हैं, वो आपकी कुंडली में इवेंट दिखाई देगा क्या कि किसी खास वक्त पे आप टॉयलेट जाएंगे, वो इवेंट आपको दिखाई देगा? मिली सेकंड तक के बीटीआर करने का दावा करने वाले इस चीज को समझे, या जो विश्वास करते हैं कि हो सकता है उनको समझना होगा ये चीज। जो बेचना चाहता है अपना माल या अपनी पद्धति, वो तो उसको सर्वश्रेष्ठ बताएगा ही। टॉयलेट जाने का इवेंट आपकी कुंडली में रोज दिखाई देगा क्या? या टॉयलेट जाने का इवेंट आपकी कुंडली में रोज एक खास समय पे ही वो दशा, अंतर्दशा, प्रत्यांतर दशा, सूक्ष्म दशा या प्राण दशा चलेगी, और आप रोज सुबह टॉयलेट दौड़ेंगे मग लेके?
या आप नहाने जाएंगे खास वक्त पे, या दोपहर को आप रोज भोजन करते हैं, वो आपके इवेंट मैचिंग में दिखाई देगा क्या? मिली सेकेंड तक का बीटीआर करेंगे आप, तो वो फेल सिस्टम है। वो जो नक्षत्र भी हैं जिस भाव में, उनको भी सिग्निफिकेटर में ले लेना। आप एक एक ग्रह का पंद्रह पंद्रह बीस बीस सिग्निफिकेटर अगर निकाल देंगे तो पोस्टमार्टम में तो आप साबित कर ही देंगे किसी भी घटना को। ये तो बड़ा इजी है। आप एक ग्रह को पकड़िए, अब केतु के नक्षत्र को ले लीजिए, केतु जिस भाव में बैठा होगा उस भाव का सिग्निफिकेटर आप ले लेंगे। अब केतु का नक्षत्र जिन जिन राशियों में है और वो राशियां जिन भावों की लॉर्ड बनेंगी उन भावों को आप सिग्निफिकेटर में ले लेंगे। यानी अश्विनी नक्षत्र मेष राशि में, मघा नक्षत्र सिंह राशि में, मूला नक्षत्र धनु राशि में, ये तीनों जिन भावों की लॉर्ड होंगी उसको भी आप ले लेंगे। अब उस केतु पे किसी ग्रह की दृष्टि है तो उसको भी सिग्निफिकेशन में लिख लीजिए। उसके बाद वो केतु अगर किसी ग्रह के साथ बैठा हुआ है तो उसको भी लिख लीजिए सिग्निफिकेशन में। और उसके बाद केतु जिन जिन भावों का सबलॉर्ड बन रहा है उसको भी सिग्निफिकेटर में लिख लीजिए, क्योंकि कृष्णमूर्ति भास्करन सिस्टम में ये नियम है कि किन किन भावों का सबलॉर्ड वो बन रहा है कोई भी ग्रह, उनको भी सिग्निफिकेशन में लेते हैं। तो आपके पास एक ग्रह के कम से कम 12 से 14 सिग्निफिकेशन मिल जाएंगे। 20 भी मिल जाए तो हैरान होने की जरूरत नहीं है। अब 20 सिग्निफिकेशन अगर आपको मिल जाएंगे किसी एक ग्रह के, तो फिर उस ग्रह में आप किसी भी इवेंट को जायज ठहरा सकते हैं। बाद में पोस्टमार्टम करने वालों के लिए बड़ी सुविधाजनक स्थिति है ये। वो सिग्निफिकेटर उनको मिल रहा है उस ग्रह में, तो किसी भी घटना को वो बता देंगे कि ये देखिए अष्टम भाव आ रहा है, एक्सीडेंट है, ये देखिए रोग हो रहा था, छठा भाव है, छठे का सिग्निफिकेशन बना हुआ है। अच्छा विदेश यात्रा हो गई थी, देखिए 12 का सिग्निफिकेशन भी है। अच्छा धन आ गया था, देखिए द्वितीय भाव का सिग्निफिकेशन भी है। प्रेम हो गया था, पंचम भी है, देखिए। तो ये तो बड़ा सरल है। कुछ लोगों ने जोक बना दिया ज्योतिष को और ज्यादातर लोग जोकर बन रहे हैं इसके साथ, इन चीजों को फॉलो करके। एक तो अमूमन जो सीख रहे हैं, जो सीखना चाहते हैं, वो लोग सुनते नहीं है ध्यान से पूरी बात को। उनके दिमाग में सिर्फ अच्छा शादी कब होगी, नौकरी कब मिलेगी, यही नाश्ता रहता है। और उसी को पूछेंगे 20 बार बैठ के कि शादी की डेट कैसे निकाल लेंगे, एकदम डेट टाइम कैसे निकाल लेंगे। भैया एक बहुत साफ बात आपको बताता हूं, इतना आसान नहीं होता है एकदम खास डेट टाइम तारीख निकाल देना। अगर इतना आसान होता ना तो ज्योतिष के पास प्रधानमंत्री आके बैठा हुआ होता। ज्योतिष एक विद्या है, इस विद्या की एक सीमा है। हाँ, हो सकता है मैं आपको रूल सिखा रहा हूं, फार्मूला सिखा रहा हूं, आप आने वाले समय में उस रूल को, उस फार्मूले को मुझसे बेहतर समझकर मुझसे बेहतर फलादेश कर सके, ये पॉसिबल है।
लेकिन ये पॉसिबल नहीं है कि कोई आपको स्पून फीडिंग करा दे एकदम कि हाँ ये डेट ये टाइम इस तरह से इस समय ये होगा ही होगा, ऐसा नहीं होता है। ज्योतिष संभावनाओं का शास्त्र है। ज्योतिष आने वाले भविष्य में झांकने की कोशिश करता है और कुछ लोग ज्यादा झांक पाते हैं, कुछ लोग कम झांक पाते हैं। ये आपकी कैपेबिलिटी पे निर्भर करता है कि आपने ज्योतिष को कितना आत्मसात किया है, इस शास्त्र पे आपने कितनी पकड़ बनाई है अपनी, इस बात पे निर्भर करता है। इतनी कंफ्यूजन फैली हुई है, इतनी कंफ्यूजन फैली हुई है कि दिमाग खराब हो जाता है कभी-कभी लोगों को समझाते हुए भी। देखिए, वैदिक ज्योतिष का अपना एक पार्ट है, यानी वैदिक ज्योतिष जो है ज्योतिष के बेसिक को समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कृष्णमूर्ति पद्धति का इस्तेमाल आप फलादेश को फाइन ट्यून करने के लिए कर सकते हैं। इस चीज को आप साफ-साफ शब्दों में, दो टुक शब्दों में समझते क्यों नहीं है? ये समझाया जा रहा है, ये दिमाग में नहीं ले रहे हैं आप। लेकिन शादी की डेट एक्यूरेट कैसे निकल जाएगी? भैया, शादी की डेट एक्यूरेट कैसे निकलेगी उसको समझने के लिए आपको यह समझना होगा ना कि, कि शुक्र पत्नी का कारक है और बृहस्पति पति का कारक है। आपको यह देखना होगा ना कि वो वक्री है या मार्गी है, या वक्री के नक्षत्र में है या मार्गी के नक्षत्र में है। लेकिन ले दे के एकदम सोलह दूनी आठ ये कर देते हैं लोग कि बेसिक को समझने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी है। जो सिखा रहा है, जो समझाने की कोशिश कर रहा है, उसकी बातों को ध्यान से बिल्कुल नहीं सुनना है। बस अपने दिमाग में जो है उसी को जस्टिफाई करते रहना है बैठ बैठ के। ये सबसे खतरनाक स्थिति है सीखने के मामले में। इसीलिए सालों सीखते रहने के बावजूद कई लोग सीख नहीं पाते हैं कि कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा, अगर स्थिति करेंगे तो कैसे चलेगा। केतु को उदाहरण के तौर पे मैं ले रहा हूं दोबारा कि केतु के सिग्निफिकेशन को अगर आप ले रहे हैं तो सिर्फ इतना ही लीजिए कि केतु जिस भाव में बैठा हुआ है और सेकंड स्टेप पे केतु जिसके नक्षत्र में है, वो नक्षत्र लॉर्ड कहां का लॉर्ड है और कहां बैठा हुआ है, इतना ही सिग्निफिकेशन आपने केतु का लेना है। अरे भाई, तब ना आपके पास लिमिट ऑप्शन होंगे, तब ना आपको समझ में आएगा कि सफलता मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ऐसे कैसे आप नक्षत्र को भी ले लिया, सब लॉर्ड को भी ले लिया, दृष्टि को भी ले ली, उसके साथ किसी का कंजंक्शन हो रहा है तो उसको भी ले लिया, उस, उसका भी सिग्निफिकेटर घुसा लिया बीच में। भजिया तल रहे हैं क्या बैठ के कि थोड़ा सा नमक और डाल दो, थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दो, थोड़ी सी और छौंक लगा दो इसमें। लिमिट को आपको समझना होगा, आपको एक लिमिट पे रुकना होगा, तभी आप निर्णय पे पहुंच सकेंगे। ज्योतिष में फलादेश कितने प्रतिशत तक हो सकता है, भविष्यवाणी कितने प्रतिशत तक की जा सकती है, क्या भविष्यवाणी 100% तक की जा सकती है? तो इसका उत्तर हाँ या ना दोनों में है।
जन्म कुंडली से हंड्रेड परसेंट फलादेश नहीं हो सकता, कोई माई का लाल नहीं कर सकता। जो भी बोलता है झूठ बोलता है, क्लाइंट्स को फंसाने के लिए बोलता है। इतना साफ कोई बोलेगा नहीं यूट्यूब पे। हाँ, प्रश्न कुंडली के माध्यम से हंड्रेड परसेंट फलादेश हो सकता है। ये विषय मेरे नेक्स्ट वीडियो का होगा और मैं अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि कैसे हंड्रेड परसेंट फलादेश प्रश्न कुंडली से हो सकता है और जन्म कुंडली से हंड्रेड परसेंट भविष्यवाणी नहीं हो सकती। मैं भविष्यवाणी की बात कर रहा हूं। भविष्यवाणी का मतलब यह होता है कि साल, छः महीने, दो साल, पाँच साल बाद क्या होने वाला है, वहां हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मैं बहुत लॉजिक आंसर आपको बताऊंगा, आप लोगों की समझ में आ जाएगा। और प्रश्न कुंडली से हंड्रेड परसेंट फलादेश हो सकता है, इसका कारण भी मैं बताऊंगा आपको। तो इजाजत दीजिए। वीडियो तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा होगा बहुत से लोगों को, फिर भी जिनको अच्छा लगा है वो लाइक शेयर जरूर कर दें, क्योंकि कड़वी बातें मैंने बोली हैं, हजम नहीं होंगी बहुत लोगों के, ये मैं जानता हूं।